इतने सारे पैसे हैं भी एकदम असली नोट हाँ बई समान हट गया सारा जी जी भाई बस थोड़ा सा समान रहे गया इसको हटा के अभी आ रहा हूं अच्छा वो तो ठीक है मगर तुम्हारे ये हाथ में क्या है ये कुछ नहीं भाई पैसे हैं मी ने दिये थे राशन लेने के लिए अच्छा ठीक है जल्दी से सामान रखो बाहर देखो इतनी रात हो गया घर नहीं जाना बस थोड़ा सा काम है में करके आ रहा हूं ये लो खल सुबा को टैम प्या आ जाना नई शीडों की अलमारिया बनानी है ये लो यार वो सलामू नहीं है अपनी ध्यार लेने वो बाहर गिराज में अभी तक सफाई कर रहा है यार ये लड़का भीना बहुत ही मेंती है सारा दिन काम पे लगा रहता है काम करते करते शा काम हो जाती है मुझे खुद को बुलाना पड़ेगा तुम यहीं रुको सलामू बास चुटी करो बहुत हो गया काम ये लो तुमारी ध्यार यार बहुत काम करते हो और मेनत से करते हो ये तुमारी ध्यार एक्स्रा होगी अब तुम चुटी करो घर जाओ बाकी का काम सुब घीक है मालेक हम जा रहे हैं ठीक है भाई वो सुबा पानी में पैसे गिर के मुझसे गिले हो गयते वो मैंने शीट पे सूखने के लिए लगा दिये वो किसी से तुरआ ले ना ठीक है मजदूर तो चलेंगे है मैं खुद उतार लेता हूँ चलें ठीक है चल सलामू काम बंद कर आप घर चलें प्यार भई आज नैक ने मुझे डबल दिहारी दी है मेरा थोड़ा सा काम रहता है मैं ही करके आ रहा हम तुम लोग चलो यार हमेशे तो इकठे जाते हैं आज तो अकेला कैसे जाएगा मैं आज यूँगा भई कोई मसला नहीं है डबल दिहारी लिये ना मेरा जमीर नहीं गवारा कर रहा कि मैं इस तरह अपना काम छोड़ के जाऊं बस ये दो चार शीटे नखनी है तुम जाओ मैं आ रहा हूं पीछे मगर तेरे पास तो बाई की नहीं है रिक्षे पर आ जाऊंगा रश का इस टाम कहां से मिलेगा यर आ जाऊंगा यर पैदल आ जाऊंगा मसला नहीं है थोड़ा सा काम रहता है मैं कर कि आऊँगा डबल दिहारी मिली है मुझे ये क्या है इतने सुरे पैसे है ये हाथ न लगा इन पैसों को यह इनाम भेजाए अच्छा तो इसलिए तो हमारे साथ नहीं आना चाहता था देख भाई कल को मैंने इन पैसों से लेनी है गाड़ी आज मैं तुम्हारे साथ बाइक पे बैठ के जाओंगा कल तुम लोग मुझे कहोगे हमें भी अपनी गाड़ी में बिठा तो मैं ये फाल् रिक्षे भी आएगा इस वक्त रिक्षा भी नहीं मिलने वाला अब ये पैदल आएगा